हलो गैज बेलकम बैक इन सकेंड पार्ट जैसे कि हमने पार्ट वन में लास्ट में जाना था कि पिर्थवी राज चोहान ने मुहम्मद गौरी को बिना आखों के ही मार गिराये थे और चंद्रबरदाई और पिर्थवी राज ने एक दुसरे को मार दिया था पर यह एक कालप पिर्थवी राज की मिर्थू के बाद गौरियों ने उनके पूत्र गोविंद राज को अजमेर के सिहासन पर राजा नियुक्त किया 1192 में पिर्थवी राज के छोटे भाई हरी राज ने गोविंद राज को हटा दिया और अपने पैतिक राज का एक हिस्सा वापस ले लिया गोविंद राजा रन अस्तम पूरा चला गया जहां उसके सासको की एक नई चोहान साखा अस्थापित की बाद में हरी राज को गोरियों ने जनरल तुबुदिन एवक ने हराया था पिर्थवी राज को चोद्मी से पंद्रवी सताबदी के प्ररामविक संस्कृत बिवरन और उसत दरजे के सफल राजा के रूप में परस्तूत करते हैं जो केवल एक विदेशी राजा के अपनी हार के लिए आदगार था जैन लेक को द्वारा लिखे गए परवंध चिंता मनी और पिर्थवी राज परवंध उन्हें एक आयोग राजा के रूप में चितरित करते हैं जो स्वय अपने पतन के लिए जिमेदार था परसित गरंथ पिर्थवी राज रासो जिसको राजपुत दरवारों द्वारा बड़े पैमाने पर संद्रचित दिया गया था पिर्थवी राज को एक महान नायक के रूप में चितरित करता है। पिर्थवी राज के बंस को बाद के काल में राजपूत बंसों में से एक के रूप में वर्गिक्रीत किया था। हलाकि उसके समय में राजपूत पहचान मौजूद नहीं थी। समय के साथ पिर्थवी राज को एक देश भक्त हिंदू योद्धा के रूप में चितरित किया गया, जिसमें मुस्लिम दुस्मनों के खिलाप लडाई लड़ी, सोल्वी सताबदी की किमबादियों ने उन्हें भारत के राजनितिक केंद्र दिल्ली वजाय अजमेर के जो उसकी वास्तविक राजधानी थी का सासक बनाया, फिर्थवी राज को अब अंतिम हिंदू समराट के रूप में वर्नित किया गया है, यह पदनाम गलत है क्योंकि उसके बाद दच्छिन भारत में कई मजबूत हिंदू सासक फूले फले और उत्री भारत में कुछ समकालिन हिंदू सासक उनके जितने ही सक्तिसाली थे, पिर्थवी राज को सम्पृत कई समारक और निर्मान अजमेर और दिल्ली में किया गया है, उसके जीवन पर कई फिल्मे और टेलिवीजन धरवाहिक बने हैं, इनमें हिंदी फिल्म समराट पिर्थवी राज चोहान और हिंदी टेलिवीजन धरवाहिक धरती का बीर योद् के संदेश पर जोर देते हैं